आज हम बनाएंगे साबुत मूं के मसाला पूरी इससे आप ब्रेकफास्ट में डिनर लंच या कोई तेवार में असानी से बना सकती है यह पूरी इतनी टेस्टी होती है इसमें आपको पूरी कचोड़ी दोनों का स्वाद मिलेगा तो बनाना सुरू करते हैं वीडियो को अवर्च भी हो आया हुआ हमने आपट लिया जिससे अम ग्राइंठर में इसका पेस्ट तयार कर लेंगे दो अद्रक के स्पून हल्दी पॉडर स्वाद अनुसार नामक डालें तेस्ट के कोडिंग अपने यहां पर हमने दो चमच के कड़ीब रिफाइंड रॉल यूज किया है हाप चमच जीरा रोस्टेड मिर्च पॉडर चुटकी भर अजवाइन थोड़े से हाथ पे मसल के थोड़े से चुट धनिया पत्ता को एड़ करेंगे यहां पर 400 ग्राम के कड़ीब यहां पर हमने गेहु का आटा लिया है इससे पहले हम साड़े मिस्रन को अच्छे से मिला लेंगे जितने भी इसमें मसाला हमने एड़ किया है कसूरी में यह सब रिफाइन वर अच्छे से सब मिल जाए कहीं यह नहीं कि नमक जादा राजा सबको अच्छे से मिलायंगे उसके बाद थोड़े थोड़े करके इसमें हम आटा डालेंगे और पूरे इसी मसाला में ही हम कि आटा को गुत कर लेना इसमें फानी एड नहीं करना है अच्छे से इसस оब को मिलाके हम सक्त दो तैयार करेंगे जैसे कि आप देख रहे हैं इससे गीला नहीं रखना है सक्दुडो तयार करना है अब इसे रेष्ट के लिए हम 10 मिनट केकड़ी ढखके रख देंगे तब तक इधर तलने के लिए तैयारी कर लेते हैं यहाँ पर गैस ओन कर दिया कधाई चरहा दिया है अब इसमें हमने आप कर सकता है बिल्कुल टेस्टी नहीं बनेगी तो इससे आप रिफाइन में घी में बटर में जिस चीज में बनाना चाहें बस सिर्फ सर्शो तेल को छोड़के उसमें आप नहीं बनाएंगे तो बहुत ही स्वाधिष्ट कचोरी होती इससे आप चाहें तो इस्टोर करक सकते हैं इसका दो तयार करके एक डबबबं यरट डबबं में इससे प्रेज में रख सकते हैं अप एक वीक के लिए इसे रखे और जब खाना हो गर्मा गरम कचोरी बनाएं खाएं बच्चे को टीफिन में दे या कहीं वी ले जाना हो सफ़र के लिए तो आप इस कचोरी क बनाये और सफ़र में ले जाए, बहुत ही कचवरी होती है, और लास्टिंग भी इसके बहुत ही खास्ता बनती है, यहाँ पर गैस फिलम को ना लो रखेंगे ना हाई रखेंगे, मेडियम और हाई के बीच में रखेंगे, जिससे हमारी कचवरी अच्छी सी फूली फूली तयार हुई है, आप चाहें तो दाल भी छीलके वली डाल मूंका ले सकते हैं, क्योंकि बाल में फाइबर होती है, जिसे हमारी कचोड़ी एक दम करारी और खास्ता बनी रहती है, बहुत ही टेस्टी बनती है, तो इसे जरूर आप ट्राइ करें, फ्रेंस मास् ट्राइ रेजप इसे कचोड़ी बनाएं और तयार करें फ्रेंट्स बहुत ही टेस्टी बनती है इसे आप सब्जी के साथ चटनी के साथ रायता के साथ हरी मिर्च प्याज अचार जिसके साथ खाना चाहें आप इंजॉय कर सकते ऐसे तो इसमें किसी चीज की जरूरत नहीं है यह अपने आप म कुछ हूं मिकितना खा स्ता और खितना कुर कुछ हैं बहुत ही क्रिस्पी बहुत ही इस सब्रेटे कर सकते हैं बन तयार किये हुए कोचणी को आप सबा भी सकते है चाए- तक बिलकुल दम टेस्टी बनी रहे गी बहुत ही खास्ता भील्कुल खड़ाब नहीं होगी इसे जरूर ट्राइब करें इस साबूत मोंभड़ी जिपनी टेस्टी है उससे कहीं जादा ही हेल्दी है क्यूंकि दाल में प्रोटीन होती है और छिलके में फाइबर तो आप इसे जरूर बनाएं बहुत ही टेस्टी बनती है और सफ़र के लिए तो इससे best कुछ हो ही नहीं सकता सिर्फ आप किसी चीज में थोड़े से अचार रख लें और बस सफर हो जाएगी असान इससे जरूर ट्राइब करें जरूर बनाए सभी को बहत पसंद आएगी फ्रेंस आगे भी ऐसी रेश्पी चाहते हैं हमारी वीडियो आपको पूरी तलने का ट्रीक एक साथे बड़ा रोटी तयार कर लें एक और गलास से सबको कट लगा के एक साथे आठ दस पूरी जट से निकाल ले जट पट में तयार की हुई कचोड़ी देखिए कितनी क्रिस्पी कितनी अच्छी बन के तयार हुई है फिर मिलती हूँ नई रेस पी के साथ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स को रचिंग जैहिंद जैफार्ट